सो गाइस यहाँ पर काम करने का ना मज़े कुछ अलग है। मतलब मैं हूँ गांव पर, छत पे मेरे घर के, एंड आसपास का नज़ारा आप देखोगे तो पूरा नेचुरल इन्वायरमेंट है, पूरा नेचर से भरा। इधर गांव बसा हुआ है, हालांकि गांव पूरा आगे बसा हुआ है, यहाँ पर गांव एकदम ख़त्म हो जाता है आप कह सकते हो। यहाँ पर सामने जस्ट राइट हैंड साइड पर स्कूल है, लेफ्ट हैंड साइड पर सरकारी हॉस्पिटल है, और सामने पानी की टंकी है, एंड इधर घर है, और इधर पूरा खेत खलियान है, दूर दूर तक आपको खेत ही खेत देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर मेरा पूरा मतलब यहाँ पर नेचुरल इन्वायरमेंट, यहाँ पर टेक्निकल इन्वायरमेंट है, यहाँ पर नेचर और टेक को दोनों को मिला दिया है मैंने। तो यहाँ पर मेरा लैपटॉप रखा हुआ है एंड यहाँ से मैं इजीली मेरा काम कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर इंटरनेट अपना वाईफाई तो नहीं चलता है यहाँ पर, क्योंकि ब्रॉडबैंड नहीं लगता। ये गाँव के सुदूर इलाकों में ऐसा कुछ पहुँचा नहीं, यहाँ पर भी मेरे गाँव में ऐसे कोई सर्विस पहुँची नहीं अभी। सो मैं यहाँ पर जो एयरटेल का नेट होता है अपना फोर जी वाला, वही यूज़ कर रहा हूँ। फाइव जी यदि आ जाएगा तो उसे यूज़ करेंगे, बट अभी फोर जी चल रहा है तो फोर जी को यूज़ करते हैं। मोबाइल भी अपना फोर जी सपोर्ट करता है। सो यहाँ पर अपना लैपटॉप है एंड इसको मैंने चालू कर लिया है एंड इसकी जो ब्राइटनेस है वो मुझे बढ़ानी है, तो वो जब बढ़ेगी तब मैं इसको मतलब लॉगिन करूँगा, तब इसकी ब्राइटनेस को मैं बढ़ा सकूँगा। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ओके, सो मैंने लॉगिन कर लिया है। और यदि आप आसपास का नज़ारा देखो तो सुबह सुबह हो रही है, एकदम सुबह का नज़ारा है, आनंद लेने का। ऐसे ऐसे मौसम में और ऐसे टाइम पर काम करने का जो मज़ा है वो अलग ही है, क्योंकि यदि आप शहर में रहते हो और किसी बंद कमरे में रहते हो, रूम में रहते हो, यार वहाँ पर भी काम करने में आता है ठीक है, बट वहाँ पर इतना आता नहीं है। यहाँ पर पूरा खुला खुला एनवायरनमेंट है यार, दूर दूर तक आपको ऐसे पूरा नेचुरल एनवायरनमेंट देखने को मिलता है। और ये जो फीलिंग आ रही है ना, वो मैं आपको वीडियो के जरिए एक्सप्रेस नहीं कर सकता, जो मेरे को फील हो रहा है, जितना अच्छा मेरे को फील हो रहा है। सो ये ब्राइटनेस बढ़ क्यों नहीं रही है बे? सो I think ये ब्राइटनेस फुल है, इससे ऊपर ब्राइटनेस नहीं बढ़ेगी। I don't know क्यों नहीं बढ़ रही है, बट ठीक है, मेरा काम हो जाएगा। मेरे को तो दिख रहा है, आपको तो कुछ दिख नहीं रहा है। सो बस यही मेरे को बताना था कि ये काम करने का तरीका बहुत मस्त लगा मेरे को। वैसे आप भी ऐसे काम करते हो क्या? कभी आपने ऐसे बड़े बड़े किए, मतलब करी हो तो मेरे को आप कमेंट में बताना।